सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप पा सकें लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
तो फाइनली Samsung A21s के लिए सैमसंग ने एक नया सॉफ्टवेयर अपडेट रोल आउट कर दिया है। तो आज के इस वीडियो के अंदर पूरी जानकारी देने वाला हूं इस अपडेट के बारे में, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा और लाइक कर दीजिएगा इस वीडियो को। लाइक टारगेट हम लोग रखते हैं 85। चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर दीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पीयूष और आप देख रहे हैं tech dost piyush। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो, तो A21s के लिए फाइनली सैमसंग ने जो फरवरी का Security Patch है वो रोल आउट कर दिया है, जो कि सैमसंग ने ये जो अपडेट है मैक्सिको में रोल आउट किया है और इसमें सैमसंग ने बग्स को फिक्स किया गया है और कुछ फीचर्स को ऐड किया गया है और साथ में स्टेबिलिटी को इम्प्रूव किया गया है। तो ये जो अपडेट है बहुत ही जल्द इंडिया में रोल आउट होने वाला है और हो सकता है कि हमें जो अपडेट है वो मार्च के स्टार्टिंग तक देखने को मिल जाए। तो देखते हैं सैमसंग कब तक अपडेट रोल आउट करता है। बात करें अगर RAM Plus फीचर की, क्योंकि काफ़ी सारे यूजर्स पूछ रहे थे कि A21s में हमें RAM Plus फीचर देखने को मिलेगा या फिर नहीं, तो मिलेगा। और कब तक देखने को मिलेगा, तो देखिए जो इसमें प्रोसेसर यूज किया गया है एक्सिनोस 850 का प्रोसेसर है, जो कि सैमसंग M12 में भी यूज किया गया है, सैमसंग F12 में भी यूज किया गया है, इसके अलावा सैमसंग A12 में भी यूज किया गया है। और इन तीनों ही डिवाइसेस में हमें सॉफ्टवेयर अपडेट के थ्रू RAM Plus फीचर देखने को मिल चुका है। और सैमसंग अगर चाहे तो Samsung A21s में भी अपडेट के थ्रू जो RAM Plus फीचर है वो रोल आउट कर सकता है। लेकिन Samsung A21s में एंड्रॉयड 12 के साथ ही हमें जो RAM Plus फीचर है वो देखने को मिल सकता है। तो देखते हैं सैमसंग फ्यूचर में क्या करता है। और भी अगर कोई न्यूज़ आती है या फिर अपडेट आता है तो आपको मेरे चैनल पे इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।